ESPN cricinfo time out Hindi में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं अनंत त्यागी और आज हम बात करेंगे पंजाब किंग्स और कोलकाता नाइट राइडर्स के बीच होने वाले मुकाबले की, जो कि खेला जाएगा वानखेड़े के ऐतिहासिक स्टेडियम में। इतिहास थोड़ा सा यहाँ पे भी बनने जा रहा है क्योंकि मैं वसीम जाफ़र के साथ पहली बार एक ही फ्रेम में देखने वाला हूँ। वसीम भाई, बहुत बहुत शुक्रिया मुझे यहाँ पे एक्सेप्ट करने के लिए स्टूडियो में आपके साथ। और पंजाब से ही शुरुआत करते हैं, अच्छी खबर देते हैं सबसे पहले हमारे सभी व्यूअर्स को, क्योंकि पंजाब के लिए कगिसो रबाडा की वापसी हो चुकी है, वो अवेलेबल हैं, वो फिट हैं, यानी कि सीधे ही आप उनको पंजाब की प्लेइंग इलेवन में आते हुए देखते हैं।
जी हाँ, बिल्कुल, इसमें कोई डाउट नहीं है। अगर पंजाब की अगर हम टीम देखें तो थोड़ी सी बॉलिंग वीक लगती है। जो पिछला गेम अगर हम देखें तो ऑब्वियसली इतने बड़े स्टेचर के बॉलर हैं तो ये स्ट्रेट अवे मुझे लगता है कि वॉक करते हैं टीम में। शायद संदीप शर्मा की मुझे लगता है कि शायद जगह ले सकते हैं, बट डेफिनेटली उनके आने से टीम बहुत स्ट्रेंथन होगी उनकी।
क्या आप उनको पेस अटैक का के, के लीडर के रूप में देखते हैं? एक मैच पहले ही जीत चुके हैं मयंक अग्रवाल, तो थोड़ा कॉन्फिडेंस उससे मिला होगा, लेकिन क्या अब पंजाब की सबसे मजबूत टीम दिख सकती है कगिसो रबाडा के आने से?
कगिसो रबाडा के आने से भी, और मुझे लगता है कि उसके बाद जब जॉनी बेयरस्टो आएंगे तब मुझे लगता है कि टीम बहुत ही कंप्लीट लगने लगेगी। बट डेफिनेटली कगिसो रबाडा के आने से उनकी जो डेथ ओवर की जो समस्या है और जो मिडल ओवर्स में जिसके लिए माने जाते हैं रबाडा बॉलिंग डालने के लिए, वो मुझे लगता है समस्या बहुत बहुत कई गुना मुझे लगता है कि हल हो जाएगी।
तो कगिसो रबाडा फॉर संदीप शर्मा, हरप्रीत बरार की जगह नहीं, राज अंगद बावा की जगह नहीं आपके हिसाब से?
नहीं, I feel के राज अंगद बावा कहीं ना कहीं आपको दो ओवर डलवा सकते हैं, हालांकि उनको बॉलिंग नहीं कराई लास्ट गेम में, बट I feel कि उनके पास वो पोटेंशियल है। 140 हमने देखा है कि अंडर 19 वर्ल्ड कप में क्लिक करते हुए बैटिंग अच्छी करते हैं।
जी।
हरप्रीत बरार आपको स्पिन ऑप्शन भी होना ज़रूरी है, और अगेन हरप्रीत बरार बैटिंग भी कर सकते हैं, आपको नंबर आठ नौ पे बैटिंग का वो एक वैल्यूबल कंट्रीब्यूशन भी दे सकते हैं। तो I feel Sandeep Sharma probably मेरे हिसाब से will be a straight swap.
Straight swap. चलिए, बैटिंग की आपने बात की, पंजाब किंग्स की बैटिंग के लिहाज से अगर बात की जाए तो the cream rises to the top जैसे कहा जाता है, और पंजाब के केस में बिल्कुल लागू भी होता है। केएल राहुल गए, शिखर धवन आए इस टीम में, और ऐसा लगा कि मयंक अग्रवाल को किसी तरह की कोई चिंता करने की जरूरत ही नहीं है। वो दोनों कितने जरूरी हैं, खासतौर से एक इनएक्सपीरियंस मिडिल ऑर्डर को देखते हुए?
जी हाँ, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। Again left hand right hand combination और एक एक्सपीरियंस प्लेयर है जहाँ पर मयंक अपना अटैकिंग गेम भी खेल सकते हैं और उनको पता है कि एक कामिंग इन्फ्लुएंस है शिखर धवन के रूप में, जो अगेन ग्राउंड पे भी उनको हेल्प करता है और बैटिंग करते हुए भी। और शिखर धवन अपने आप में बहुत अग्रेसिव प्लेयर है, तो बहुत बढ़िया साझेदारी मुझे लगता है कि, और वो हमको दिखाई भी दी लास्ट मैच में जिस तरह से, हालांकि बहुत बड़ी नहीं साझेदारी हुई, लेकिन वो ओपनिंग साझेदारी की वजह से वो इतना बड़ा स्कोर मुझे लगता है कि चेस कर पाए थे।
थोड़ा सा इंटेंट आपको अलग लगा पंजाब किंग्स का जब से शिखर धवन आए हैं, मयंक अग्रवाल भी स्वतंत्रता से खेले, नीचे भानुका राजपक्षा, लियम लिविंगस्टन जैसे खिलाड़ी है जिनके हिसाब से शायद सिर्फ एक ही गियर में बैटिंग की जा सकती है, वो है चौथा या पांचवा।
जी हाँ, और ये मुझे लगता है कि अनिल कुंबले की स्ट्रेटेजी रही है लास्ट ईयर से, वो इस बारे में हम बात कर रहे थे, हालांकि मैं पार्ट था लास्ट ईयर कि अटैकिंग cricket खेलनी है और ये चीज़ को वो एनकरेज करते हैं और यही हमको देखने को मिला है कि राजापक्षा भी आके उसी पैटर्न में खेले। लियम लिविंगस्टन बहुत डेंजरस मुझे लगता है कि लाइनअप है, Rajapaksa, Liam Livingstone, Shahrukh Khan, Odean Smith, अगर इनमें से अगर दो या तीन भी अगर चल जाए तो हमको पता है कि वो क्या कर सकते हैं।
जी। चलिए ऑपोजिशन की बात करते हैं। पंजाब किंग्स ने आरसीबी को अपने पहले मैच में हराया था। कोलकाता नाइट राइडर्स आरसीबी से हार के इस मैच में आ रही है। थोड़ा सा दबाव जरूर महसूस कर रहे होंगे श्रेयस श्रेयस अय्यर द कैप्टन. हालांकि ब्रेंडन मैकलम ने उनकी कप्तानी की काफी तारीफ की, लेकिन कोलकाता नाइट राइडर्स दोनों ही अय्यर से ज्यादा एक्सपेक्ट करेगी। श्रेयस से शुरुआत करते हैं। श्रेयस की बल्लेबाजी पे कभी कोई सवाल उठ नहीं सकता, लेकिन अगर एक तरह की गेंदबाजी से वो थोड़ा सा मुश्किल में आते हैं तो वो लेग स्पिन देखा गया है आईपीएल 2019 से 33 पारियों में बारह बार वो लेग स्पिन का शिकार हुए हैं। क्या एक ऐसा खतरा जो मंडरा रहा है श्रेयस अय्यर की बल्लेबाजी पे?
बिल्कुल, अगर हम मैचअप्स की बात करें तो शायद मुझे लगता है कि जब श्रेयस बैटिंग करने आएंगे तो हम देख सकते हैं कि वहाँ पर राहुल चहर शायद उनको बॉलिंग करने आए और पिछले गेम में भी एक्चुअली हसारंगा को वो आउट हुए हैं जो कि अनदर एक लेग स्पिनर है, तो वो मैचअप्स का कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि शायद यूज़ कर सकते हैं, बट क्वालिटी प्लेयर है, मुझे नहीं लगता है कि वो इतना उनके माइंड में प्ले अराउंड करेगा।
हम्म, बिल्कुल।
आ, हो सकता है कि सब राहुल चहर आए तो उनके अगेंस्ट में शायद बहुत अटैकिंग cricket ना खेले, बट उसके अलावा ये ग्राउंड को बहुत भली भांति जानते हैं और बहुत बढ़िया फॉर्म में है। और केकेआर की बैटिंग मुझे लगता है कि काफ़ी कुछ उनके ऊपर डिपेंड करती है और वो फॉर्म का मुझे लगता है कि फ़ायदा उठाएंगे। बहुत बढ़िया विकेट है, बहुत छोटी इतनी बाउंड्रीज जो अगर हम देखें बाकी सारे ग्राउंड्स उसके कंपेयर में वानखेड़े स्टेडियम थोड़ा कंपैरेटिवली छोटा है, तो बहुत सारी चीज़ें श्रेयस अय्यर के फेवर में है।
एक ऐसा ग्राउंड जिससे राहुल चहर, जिनकी आपने बात की, अच्छी तरह वाकिफ भी हैं, मुंबई इंडियंस के साथ जो उन्होंने समय बिताया। आईपीएल 2019 से अगर आंकड़े देखे जाएं स्पिनर्स के, भारतीय स्पिनर्स के, तो सबसे ज्यादा विकेट जो है वो राहुल चहर के ही नाम पे। कितने असरदार साबित हो सकते हैं वो, क्योंकि कंडीशन से और वेन्यू से अच्छी तरह वाकिफ हैं वो।
बिल्कुल, और ये बहुत मैटर करता है कि आप वो वेन्यू से आप आपकी जानकारी हो, क्योंकि मुंबई इंडियंस में बहुत टाइम गुजारा है और वो एक ऐसा ग्राउंड है जहां लेग स्पिनर और रिस्ट स्पिनर की ही थोड़ी सी बचत हो सकती है, फिंगर स्पिनर्स को इतनी हेल्प नहीं मिलती है। तो राहुल चहर चाहर मुझे लगता है कि बहुत इंपॉर्टेंट, उनके जो चार ओवर बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। जिस तरह से डीवाई पाटिल में हमने देखा कि 206 रन बने, उसमें सबसे इकोनॉमिकल बॉलर वो थे, तो अगेन मुझे लगता है कि उनके चार ओवर बहुत इंपॉर्टेंट होंगे।
बिल्कुल। तो कैप्टन अय्यर को बच के रहना होगा। दूसरे अय्यर की बात करते हैं, यूएई में एक अलग ही अंदाज में उन्होंने बल्लेबाजी की। पता है सिर्फ दो ही इनिंग्स हुई हैं फिलहाल इस आईपीएल में, लेकिन आ, कुछ अलग लगा वेंकटेश अय्यर के बारे में, कोई चिंता का विषय उनके लिहाज से?
जी हाँ, थोड़ा जो लास्ट मैच में उनको बैटिंग करते हुए देखा तो ऐसा लग रहा है कि थोड़ा सा बहुत फिजिटी हैं, बहुत बहुत ज़्यादा ऐसा लग रहा है कि ऐसा लग रहा है बहुत स्कोर बनाने की बहुत प्रेशर में है, बहुत फिजिटी टाइप में मुझे ऐसे लगता है कि लग रहे हैं बहुत रन के अजीब व गरीब थोड़े से शॉट्स खेलने की कोशिश कर रहे हैं। थोड़ा सा मुझे लगता है वो जो बाउंस था डीवाई पाटिल में उसके अभी तक यूज टू नहीं हुए, बट आई फील कि ये ग्राउंड और ये विकेट थोड़ा सा उनको फेवर करेगा क्योंकि इतनी बाउंस नहीं है। तो थोड़ा सा आई फील के थोड़ा अपने गेम को बैक करना चाहिए, थोड़ा एक सात आठ बॉल टाइम स्पेंड करना चाहिए विकेट पे, उसके बाद में उनके पास वो शॉट्स है, वो गेम है और क्वालिटी प्लेयर है, परफॉर्मेंस किए हुए प्लेयर हैं, तो थोड़ा सा मुझे लगता है अपने गेम को थोड़ा सा बैक करना चाहिए, ज़्यादा चहलकदमी ज़्यादा विकेट पे ऊपर नीचे करने की ज़रूरत नहीं है।
कोलकाता शायद इस बात से ज़रूर राहत महसूस करेंगे कि पिछले मैच में भले ही टोटल लो डिफेंड कर रहे थे, लेकिन फिर भी गेम को बिल्कुल आखिरी ओवर तक ले जाने में वो लोग सफल रहे। सुनील नारायण का बहुत बड़ा रोल रहा उसमें और उनका रोल रहता भी है कोलकाता नाइट राइडर्स के इतिहास में। जो सफलता की खबर जो उन्होंने अपने फैंस को सुनाई उसमें सुनील नारायण अक्सर एक इंपॉर्टेंट किरदार निभाते नजर आए हैं। किसी भी ऑपोजिशन के खिलाफ अगर किसी गेंदबाज के सबसे ज्यादा विकेट्स की लिस्ट में देखा जाए तो सुनील नारायण और पंजाब किंग्स का एक अच्छा खासा रिश्ता है। सुनील नारायण को आप कैसे देखते हैं इस मुकाबले में?
बिल्कुल क्वालिटी प्लेयर है और चाहे इतने सालों से खेलते आ रहे हैं, आज भी उनकी वो मिस्ट्री बरकरार है। <laughs> और कल का भी अगर हम जो इससे पहले वाला मैच है उसकी भी अगर हम बात करें, कमाल की बॉलिंग की, वो पिच के ऊपर जहां पर इससे पहले 200 रन बने थे, हालांकि लो स्कोरिंग गेम था, लेकिन जो बॉलिंग उन्होंने की उसी वजह से केकेआर थोड़ा मैच में कम बैक कर पाया। तो अगेन और पंजाब की टीम के सामने बॉलिंग करना पसंद करते हैं, तो अगेन वो भी एक थ्रेट है। बैटिंग से अगेन वो एक थ्रेट है, अगर उनको ऊपर भेजते हैं तो हम पता है कि वो क्या कर सकते हैं, बट तो बहुत ही क्वालिटी प्लेयर है और बहुत वाइटल कॉग है मुझे लगता है केकेआर टीम के।
पंजाब के साथ अभी भी जुड़ाव है, पलड़ा उनका भारी लग रहा है आपको या कोलकाता नाइट राइडर्स बेहतर?
नहीं, आई फील थोड़ा कगिसो रबाडा के आने से आई फील के पंजाब के थोड़े से थोड़ा सा मुझे लगता है उनका पलड़ा भारी है, क्योंकि उनकी बैटिंग को अगर देखें, उनकी बॉलिंग को रबाडा के आने से आई फील थोड़ा सा एज पंजाब किंग्स की तरफ है।
तो ये तो थे वसीम जाफ़र के जवाब, लेकिन आप भी अपने सवाल hashtag over to you use करके भेज सकते हैं और उम्मीद रहेगी कि हमारे एक्सपर्ट जो हैं वो उन सवालों से ज़्यादा स्टंप नहीं होंगे और आपके सभी सवालों के जवाब देने की कोशिश करेंगे। लेकिन फिलहाल ESPNcricinfo T twenty time out Hindi में इतना ही।